Hello friends, welcome to Bright Squash YouTube channel. Friends, आज मैं आपको कुछ प्रमुख समस्थानिक एवं उनके उपयोग के बारे में बताएंगे। तो कौन से समस्थानिक का उपयोग क्या है इसके बारे में देखते हैं। तो इधर है समस्थानिक और इधर है उनका उपयोग। तो ये जो है एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो जो है यहाँ पे देख लेते हैं किस समस्थानिक का उपयोग क्या होता है। तो सबसे पहला है यूरेनियम 235। फ्रेंड्स याद रखना है यूरेनियम 235 का उपयोग क्या है, चट्टान की आयु ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है। याद रखना है फ्रेंड्स, अगर हम चट्टान की आयु ज्ञात करें तो इसका उपयोग करने के लिए हमें यूरेनियम 235 का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यूरेनियम 235 का उपयोग क्या है, चट्टान की आयु ज्ञात करने में इसका उपयोग है। अगर बात करें इसके शॉर्ट फॉर्म की तो इसको यू 235 के नाम से भी जानते हैं, शॉर्ट में इसे लिखा जाता है। सोडियम 24, सोडियम 24 का उपयोग क्या है, रक्त के थक्के का पता लगाने में उपयोग किया जाता है। याद रखना है सोडियम 24, सोडियम 24 का इस्तेमाल करते हैं रक्त के थक्के का पता लगाने में, एन ए ट्वेंटी फोर। इसके बाद है कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60 का उपयोग होता है रक्त कैंसर को नियंत्रित करने में। तो रक्त कैंसर को नियंत्रित करने में जो है कोबाल्ट 60 का उपयोग किया जाता है, अर्थात कैंसर के इलाज में कोबाल्ट 60 जो है काम आता है, जिसको हम को 60 के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद है arsenic, arsenic seventy four, arsenic seventy four का इस्तेमाल क्या है, तो ये ट्यूमर का पता लगाने में काम आता है। याद रखना है फ्रेंड्स, आर्सेनिक सेवेंटी फोर जो है यह ट्यूमर का पता लगाता है। इसके बाद है आयोडीन 131, आयोडीन 131 जो है थायराइड ग्रंथि में इसका उपयोग होता है। तो आयोडीन 131 थायराइड ग्रंथि में इसका उपयोग होता है। इसके बाद है फॉस्फोरस बत्तीस, थर्टी टू, फॉस्फोरस थर्टी टू का इस्तेमाल होता है ल्यूकीमिया के उपचार में। याद रखना है फॉस्फोरस 32 का उपयोग होता है ल्यूकीमिया के उपचार में। इसके बाद है लोहा, लोहा 59, लोहा 59 का इस्तेमाल होता है और रक्तता का रोग पता लगाने में इसका इस्तेमाल होता है। तो लोहा 59, लोहा 59 का इस्तेमाल करते हैं और रक्तता का रोग जो होता है उन, उनको पता लगाने के लिए जो है ये लोहा 59 का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण समस्थानिक और जो है उनका उपयोग था कि किस समस्थानिक का उपयोग कहाँ पे होता है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही जो है क्वालिटी और इम्पोर्टेंट जो है कंटेंट पाने के लिए ब्राइट squash YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।